BHAGAT TECHNO आदित्य पंडित। मैं आज आप लोगों को सर्विसेज के कैटलॉग्स में यदि आप कुछ अपलोड कर रहे हैं तो उससे पहले आपको कुछ बातों का पता होना चाहिए, जिसमें से मैं आज एक पॉइंट कवर कर रहा हूँ। यदि आप सर्विस के कैटलॉग में कोई भी सर्विसेज ऐड करना चाहते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पे ऐड न्यू सर्विस कैटलॉग में जाके कर रहा हूँ, तो यहाँ पे मैं कोई भी, कभी भी कोई भी सर्विस ऐड जब करना चाहता हूँ, जैसे मैंने अभी यहाँ पे सर्विसेज ऐड करके रखे हैं तो मैं आपको वो दिखा रहा हूँ। यहाँ पे मैं, ये मेरा लाइव से यहाँ पे पता चल जाता है मुझे, तो service catalogue has been approved and live. ये मेरे कैटलॉग्स अप्रूव्ड भी हो चुकी है और लाइव भी हो चुकी है। रेट शीट में हम जब जाते हैं, यहाँ पे आपने कभी देखा होगा, यहाँ पे प्राइस ऑन डिमांड है और यहाँ पे ये टिक मार्क करने का होता है और नहीं भी रहता है। तो ये प्राइस ऑन डिमांड का मतलब क्या होता है और कब आप प्राइस ऑन डिमांड पे टिक करेंगे और कब नहीं करेंगे। जैसे कि मैंने यहाँ पे दो कैटलॉग पब्लिश करके रखे हैं, सेम चीज यही प्राइस ऑन डिमांड में भी है और प्राइस ऑन डिमांड में विदाउट टिक भी है। एक प्राइस ऑन डिमांड है जहाँ पे मुझे रेट डाला हुआ है, यदि आप देखेंगे तो प्राइस ऑन डिमांड में कोई भी रेट डालने को नहीं मिलता है, और दूसरा में मैं यहाँ पे रेट डालता हूँ, जो मुझे रेट मेरे क्या है, सर्विसेज के मेरे चार्जेस क्या है। तो इससे आपको क्या बेनिफिट है और आप ऐसा करेंगे तो आपको नुकसान क्या हो सकता है, आपको कब प्राइस ऑन डिमांड पे टिक करना है और कब नहीं करना। पहला तो ये समझते हैं प्राइस ऑन डिमांड क्या है। प्राइस ऑन डिमांड, ये प्राइस ऑन डिमांड जो है इसका मतलब ये है कि यहाँ पे आप कोई प्राइस को डिमांड, आप कोई प्राइस पे कोट नहीं कर रहे हैं, कोई भी प्राइस यहाँ पे आप डिस्प्ले नहीं कर रहे। एज पर जब कोई आपको सर्विस की डिमांड आएगी तो उसके हिसाब से आप अपना रेट बताएँगे। अभी आप अपना रेट को कोई डिस्क्लोज नहीं कर रहे हैं। यदि आप प्राइस ऑन डिमांड पे टिक कर देते हैं तो आपको प्रॉब्लम क्या होगा, आप आपको कभी भी डायरेक्ट परचेज का ऑर्डर नहीं मिलेगा। मैं फिर से बोल रहा हूँ, डायरेक्ट परचेज, डायरेक्ट परचेज दो तरीके होते हैं। एक डायरेक्ट परचेज जो आप बिलो 25,000 बोलते हैं, दूसरा एल वन परचेज भी डायरेक्ट परचेज का ही पार्ट है जो बिलो 5 लाख, मोर देन 25,000 और बिलो 5 लाख है। तो आप यदि ये डायरेक्ट परचेज प्राइस ऑन डिमांड कर देंगे तो आपको कभी भी ऑर्डर्स नहीं मिलेंगे डायरेक्ट परचेज में, या फिर एल वन में भी आपको ऑर्डर्स नहीं मिलेगा। तो इसके बेनिफिट्स क्या है, यदि आप प्राइस ऑन डिमांड करते हैं तो।
यदि आप नहीं करते हैं तो पहले मैं ये क्लियर कर लेता हूँ, फिर मैं आपको बताता हूँ इसके बेनिफिट क्या है, कभी आपको प्राइस ऑन डिमांड पे टिक करना है। यदि आप यहाँ पे 0.5 परसेंट या जो भी परसेंट डालते हैं तो आपको एल वन परचेज में भी आपका रेट डिस्प्ले होगा। यदि आप कोई बायर से आपकी पहचान है और आप वहाँ से भी करना चाहते हैं तो वहाँ पर भी आपका रेट होगा और आप इजीली अपना ऑर्डर्स को ले पाएँगे। पर ऐसे केसेस में भी आपको कुछ बेनिफिट्स मिलते हैं। देखिए, यदि आप बीड में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो आपको कोई मतलब नहीं रहता प्राइस ऑन डिमांड में टिक किए हैं या नहीं किए, आप दोनों के केस में आप अपना काम कर पाएँगे बीड में, पर डायरेक्ट परचेज में आपको प्राइस ऑन डिमांड पे आपको ऑर्डर्स नहीं मिलेंगे। और यदि आप यहाँ पे टिक करके परसेंटेज डाले हैं तो ही आपका वहाँ पे रेट डिस्प्ले होगा और आपका नाम भी डिस्प्ले होगा। तो प्राइस ऑन डिमांड यदि आप टिक करते हैं तो आपको क्या बेनिफिट है, तो यहाँ पे आपको पता होगा एक पीआर होता है, परचेज रिक्विजिशन, जिसको हम लोग हम लोगों ने इसको देखते ही नहीं है। जनरली हम इसके बारे में बात ही नहीं करते। आप सब बहुत सारे लोग होंगे जिसको पीआर के बारे में पता ही नहीं है, पीआर को कभी देखते ही नहीं। तो यदि आप प्राइस ऑन डिमांड करते हैं तो आपको परचेज रिक्विजिशन मिल सकता है, तो आप परचेज रिक्विजिशन से यहाँ पे रेट को कोट कर पाएँगे। जैसे लिस्ट ऑफ परचेज रिक्विजिशन, यहाँ पे गवर्नमेंट के बायर्स हमें इनवाइट करती है और फिर हम अपने अकॉर्डिंगली रेट को कोट कर पाएँगे। ये दोनों के लिए, प्रोडक्ट के लिए भी है, सर्विसेज के लिए भी। सर्विसेज में जैसे कि हम सर्विसेज की बात करें इसलिए सर्विसेज, अभी मैन पावर आउटसोर्सिंग सर्विसेज में आया है मिनिमम वेजेस का। तीन लोगों ने कोट किया है, मतलब क्वांटिटी, सॉरी तीन क्वांटिटीज का है। अभी हमको यहाँ पे कोई भी कुछ भी अपलोड नहीं करना है, ना कोई डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है ना कुछ, सिर्फ मुझे यहाँ पे ऑफर प्राइस पे जाके अपना प्राइस को पुटअप कर देने का। तो कैसे करेंगे ये भी हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। ये अभी नॉट एनी मोर है, नहीं तो मुझे यहाँ पे प्राइस में डायरेक्टली अपलोड करने को मिलता था। और देखते हैं मेरे पास कोई है क्या, ये क्लोज हो चुका है डेट, इसलिए नॉट पार्टिसिपेटेड। यहाँ पे देखते हैं एक का डिमांड है, ये देखिए यहाँ पे अभी ये लाइव है, तो हम इसको ऐड कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ तो save and continue, my offered specifications आ गया है और यहाँ पे मुझे परसेंटेज में कोट करना, तो मैं यहाँ पे कोट कर देता हूँ टेन परसेंट। तो ये भी मेरे लिए एक बेनिफिट होता है और इससे अपने को बेनिफिट होता है कि यदि मेरी बायर पहचान में है तो मैं उसको डायरेक्टली 0.5 में मुझे एल वन में आपको पता ही है, सर्विसेज में एल वन में 0.5 करके आपको कोट नहीं कर पाएँगे। ऐसे केसेस में यदि आप बनाते हैं, अपना पीआर बनाते हैं, तो आपके लिए बेनिफिट होता है और आप यहाँ पे ज्यादा अमाउंट पे भी अपना कोट लेके अपना काम कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे टेन परसेंट पे कोट कर रहा हूँ, हमारे तीन सेलर रहेंगे और हम उस पर कोट कर देंगे और उसके अकॉर्डिंगली हम यहाँ पे अपना काम कर सकते हैं। तो सो एस्टिमेट प्राइस यहाँ डिटेल्स में आज आपको मिल जाएगा, दस का है, दस परसेंट से मैं ज्यादा से कोट कर रहा हूँ और इसको सेव करके ओके कर देंगे।
गेट ओटीपी, यहाँ से ओटीपी आएगा, ओटीपी डालेंगे, वेरीफाई करेंगे, हम पीआर में पार्टिसिपेट कर लेंगे। तो इस तरीके से हम परचेज रिक्विजिशन में पार्टिसिपेट भी कर सकते हैं। अभी पार्टिसिपेट के रिजल्ट्स देखने हैं तो यहाँ पर मुझे बोलते हैं पार्टिसिपेटेड परचेज रिक्विजिशन, जो सर्विस के बिड में मैंने पार्टिसिपेट किया है उसका डिटेल्स मुझे यहाँ पे मिलता है। अब यहाँ पे कुछ भी नहीं आ रहा है क्योंकि मेरे पार्टिसिपेटेड नहीं दिख रहे हैं, तो मुझे अपने जो पार्टिसिपेट किया वो मुझे यहाँ पे देखने को मिलता था। तो ये हमारा डिफरेंस है प्राइस ऑन डिमांड और प्राइस में। यदि आप सर्विस बिड करने से पहले ये जरूर कर लीजिए कि आपको किसमें कोट करना है, या फिर आप दोनों में भी कैटलॉग बना के रख सकते हैं एज पर रिक्वायरमेंट। आपको आपके ऑर्डर्स को आप डाइवर्ट कर सकते हैं। यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.